dj sir coaching classes पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, जैसे कि हमारी साइंस की क्लास चल रही है। मैंने आपको हृदय पढ़ा दिया और उसको वे भी कंप्लीट हो गया, वो वीडियो आपको मिल गई होगी और आपको पढ़कर अच्छा लगा होगा। आज जो हमारा साइंस में जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा रक्त, वो रहेगा हमारा रक्त। हमारा क्या रहेगा? वो रहेगा हमारा रक्त। इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या है टॉपिक है, हर एग्जाम में एक या दो नंबर का आता है। आपको पूरे रक्त के जितने भी फैक्ट हैं मैं आपको एक एक करके पूरे को आराम से आपको समझाऊंगा। तो हम क्लास को चालू करते हैं। इसमें जो पहला पॉइंट आता है वो ये आता है रक्त एक, रक्त एक संयोजिक ऊतक। रक्त एक क्या है? रक्त एक संयोजिक ऊतक है। रक्त एक संयोजिक क्या है? ऊतक है। दूसरा पॉइंट इसमें लिखते हैं, दूसरा जो पॉइंट है वो है रक्त एक क्षारीय क्षारीय तरल द्रव। तरल क्या है? द्रव। रक्त एक क्षारीय प्रकृति का होता है। रक्त एक क्षारीय प्रकृति का होता है। अगला पॉइंट लिखते हैं, रक्त की मात्रा, रक्त की मात्रा मानव में, मानव में पाँच से छह लीटर तक होती है औसत। मानव में जो रक्त की मात्रा होती है वो पाँच से छह लीटर होती है। अगले पॉइंट की हम बात करते हैं, रक्त, रक्त मानव में, मानव में रक्त की जो प्रतिशत होती है, प्रतिशत रक्त की प्रतिशत वजन की, वजन की सेवन परसेंट होती है। वजन की जो होती है वो सेवन परसेंट, सात परसेंट होती है। एक सामान्य की बात कर रहा हूं मैं, जितना हमारा वजन होता है उसका जो सात परसेंट होता है वो रक्त की मात्रा होती है। ठीक है, रक्त एक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रक्त एक संयोजी ऊतक है, रक्त एक क्षारीय तरल द्रव है, क्षारीय प्रकृति का है। रक्त की जो मात्रा है वो मानव में पाँच से छह लीटर तक होती है। मानव में रक्त की जो प्रतिशत है वो वजन की सेवन परसेंट, कितनी साथियों? वजन की सेवन परसेंट है। आगे चलते हैं हम।
अगला है रक्त का, रक्त का पीएच मान। रक्त का जो पीएच मान होता है वो 7.4 से 8.4 के मध्य होता है, मध्य होता है। रक्त का जो पीएच मान होता है वो 7.4 से 8.4 तक होता है। हम देखते हैं कि पीएच मान होता है क्या है, जो पीएच, इस पीएच जो मान है ये होता है क्या है। इसको एक स्केल होती है, इसको पीए, पीएच स्केल भी कहते हैं। ये ऐसी होती है, देखते हैं इसको, ऐसी स्केल होती है जो किसी भी विलयन के अम्लीय और क्षारीय होने का संकेत करती है। तो यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जो नंबर होगा वो जीरो होगा, यहाँ पर जो नंबर होगा वो चौदह होगा। यहाँ पर एक नंबर और लेता हूँ मैं, यहाँ पर सात ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर किसी पदार्थ का जो पीएच वैल्यू है वो जीरो से लेकर सात तक है तो वो अम्लीय होगा। वो कैसा होगा? वो अम्लीय होगा, अम्लीय प्रकृति का होगा। सेवन से लेके यहाँ तक का जो होगा वो क्षारीय होगा। वो क्या होगा? क्षारीय प्रकृति का होगा। और जिसका सेवन ही होगा वो अम्लीय, जो सेवन ही होगा वो उदासीन रहेगा। क्या रहेगा? उदासीन, ना अम्लीय होगा और ना क्षारीय होगा। तो हमारा जो रक्त का पीएच मान है वो यहाँ से है, जो हमारा रक्त का पीएच मान है वो सात पॉइंट चार से आठ पॉइंट चार तक होता है। तो ये कौन सा होगा साथियों? तो ये हमारा क्षारीय होगा। कौन सा होगा? ये हमारा क्षारीय होगा। पीएच का जो फुल फॉर्म होती है वो पावर ऑफ हाइड्रोजन इसको बोला जाता है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा रक्त का पीएच मान कितना होता है। ठीक है, पीएच मान क्या होता है, पीएच स्केल के बारे में हमने देखा, इसमें जीरो से लेके चौदह तक अंक रहते हैं। जीरो से सात तक किसी विलयन का मान है वो अम्लीय होगा, और सेवन सात से लेके चौदह तक जो मान होगा वो क्षारीय होता है, और जिसका सेवन ही है वो उदासीन होगा। आपको अच्छी तरह अब समझ में आ गया। आगे चलते हैं। अगला है।
महिलाओं में महिलाओं में पुरुषों की पुरुषों की अपेक्षा, महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा एक बटे दो रक्त कम पाया जाता है, कम पाया जाता है। महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा आधा जो रक्त होता है वो कम पाया जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट हम लेते हैं। रक्त में एक विशेष फैक्ट होता है, रक्त में रक्त में हीमो हीमोग्लोबिन, रक्त में हीमोग्लोबिन पाया जाता है, पाया जाता है, जिससे जिससे रक्त रक्त ऑक्सीजन रक्त ऑक्सीजन व व carbon carbon dioxide carbon dioxide carbon dioxide से क्रिया करता है, क्रिया करता है, क्रिया करता है। महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा एक बटे दो रक्त क्या है, कम पाया जाता है। रक्त में एक फैक्ट पाया जाता है हीमोग्लोबिन, इसी की वजह से रक्त ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करके और उनका क्या करता है, परिवहन करता है। ऑक्सीजन को ले जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालता है। ये जिम्मेदारी किसकी रहती है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड गैस से क्या करता है, तो क्रिया करता है। क्या करता है, क्रिया करता है। आगे देखते हैं, यहाँ देखते हैं हम हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन ये कहाँ पर रहता है, रक्त। जब ये प्लस, जब ये O2 से क्रिया करता है, इसका रंग कैसा हो जाता है, लाल हो जाता है।
अगला देखते हैं हम, हीमोग्लोबिन किसमें रहती है? रक्त में। जब ये CO2 से क्रिया करता है तो रक्त का रंग हो जाता है नीला। इस वाले रक्त को हम बोलेंगे ये शुद्ध रक्त है, ये शुद्ध रक्त है। ये क्या कौन सा है? ये अशुद्ध रक्त है। ये कौन सा है? ये अशुद्ध रक्त है साथियों। हम हम हीमोग्लोबिन के बारे में देख लेते हैं, हीमोग्लोबिन क्या होता है। तो ये हिम प्लस ग्लोबिन से बना है, हिम प्लस ग्लोबिन से बना है। यहाँ पर जो हिम है वो मेरे साथियों लोहा है, और यहाँ पर जो ग्लोबिन है वो एक प्रोटीन है। एक क्या है? एक प्रोटीन है। एक क्या है? प्रोटीन है। यहाँ पर जो लोहा है, ये इस लोहा जो पाया जाता है हीमोग्लोबिन में, वो हीमेटिन, हीमेटिन नामक लोहा पाया जाता है, हीमेटिन नामक लोहा पाया जाता है। यहाँ पर जो प्रोटीन होती है वो सरल प्रोटीन होती है। कौन सी प्रोटीन होती है? एक सरल प्रोटीन होती है साथियों। एक सरल क्या होती है? एक सरल प्रोटीन होती है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा और देख लेते हैं, हीमोग्लोबिन जब ओनली अकेला होता है तो ये कैसे दिखाई देता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन एक रंजक, एक क्या है? रंजक होता है, रंजक होता है। इसका रंग अगर ये ऑक्सीजन से भी क्रिया ना करे और कार्बन डाइऑक्साइड गैस से भी क्रिया ना करे तो इसका जो रंग होगा वो बैंगनी रंग का होता है। ये स्पष्ट अकेला दिखाई देता है, बैंगनी रंग का होता है। ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हीमोग्लोबिन, तो यहाँ पर हिम ये लोहा है, और यहाँ कौन सा लोहा पाया जाता है? तो ये हेमेटिन, और ग्लोबिन एक क्या है? प्रोटीन है, ये सरल प्रोटीन है। कौन सी प्रोटीन है? सरल प्रोटीन है। और यहाँ पर हीमोग्लोबिन एक रंजक होता है, और यहाँ पर इसका जो रंग होगा वो बैंगनी रंग होगा। ये कब होगा? जब ये गैसों से क्रिया नहीं करेगा। अब हम आगे चलते हैं, अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हैं। आपको एक एक चीज अच्छे से समझ में आ रही होगी, आप अच्छे से मेहनत करें।
आपका एक भी क्वेश्चन यहाँ से बाहर नहीं जाएगा, आप किसी भी वैकेंसी का पेपर दे रहे हो। देख लेते हैं, रक्त के दो भाग होते हैं साथियों, एक होता है तरल भाग, एक होता है तरल और एक होता है ठोस। एक कौन सा होता है? एक होता है ठोस। जो तरल होता है उसे प्लाज्मा कहते हैं, जो तरल होता है उसको प्लाज्मा कहते हैं। जो ठोस होता है उसे रुधिराणु कहा जाता है। ठीक है, रक्त 100% रहता है साथियों। अब ये 100% में से 55% प्लाज्मा होती है और 45% ये होता है। ठीक है, तरल भाग प्लाज्मा है और ये ठोस। जब हम देखते हैं, जब हम चाकू या ब्लेड से कट जाते हैं तो एक तरल भाग दिखाई देता है, वो पीले पीले रंग का होता है, पूरा पीला नहीं होता है, थोड़ा थोड़ा रंग का होता है, तो वही प्लाज्मा होती है। एक डायग्राम से अपन समझ लेते हैं। मान लो अपन रक्त को लेते हैं, मान लो हम इसमें कुछ है, इसमें हमने रक्त को लिया और रक्त में यहाँ पर एक तरल पदार्थ होता है, रक्त तरल होता है, दिखाई देते हैं। इस तरल पदार्थ को हो हम कहते हैं प्लाज्मा। क्या बोला जाता है इसको? बोलेंगे प्लाज्मा। जब हम रक्त को माइक्रोस्कोप से देखेंगे, इसमें हमको गोल गोल कुछ संरचना दिखाई देती है। जो गोल गोल जो संरचना दिखाई देती है, यही तो रक्त का ठोस भाग है। ये तो साथियों क्या है, यही रक्त का क्या है, ठोस भाग है। यही रक्त का क्या है, यही रक्त का ठोस भाग है। तरल भी है, ठोस भी है, इनको ही बोला जाता है रुधिराणु। इससे ही आपकी, इन्हीं के अंदर ही आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट होती है। आपको यहाँ पर मालूम होगा कि तरल भाग कौन सा है और ठोस भाग कौन सा होता है। हम आगे चलते हैं, अब हम प्लाज्मा की बात करते हैं। प्लाज्मा ये रक्त का, ये रक्त का तरल भाग, ये रक्त का क्या है, तरल भाग होता है। ये रक्त का क्या है, तरल भाग होता है। ये बात आपको क्लियर होगी।
इसमें इसमें फाइब्रिनोजेन प्रोटीन होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोटीन होती है, प्रोटीन होती है, होती है जो रक्त का, जो रक्त का, जो रक्त का थक्का, थक्का बनाने में, बनाने में सहायक होता है दोस्त। क्या होता है? सहायक होता है। ये बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है कि प्लाज्मा एक तरल भाग है रक्त का, प्लाज्मा के अंदर ही एक प्रोटीन पाई जाती है और उस प्रोटीन का जो नाम है वो है फाइब्रिनोजन। इसी की वजह से रक्त का थक्का जमता है। हम देखते हैं हम जब किसी चीज से कट जाते हैं तो कटने के तुरंत ही रक्त निकलता है, लेकिन दो या दो मिनट से और पांच मिनट के बाद धीरे धीरे रक्त रुक जाता है। वो किस प्रोटीन की वजह से रुकता है? तो ये वाले प्रोटीन होती है, इसको बोला जाता है फाइब्रिनोजन। अगर रक्त के अंदर या प्लाज्मा के अंदर अगर ये वाली प्रोटीन नहीं होती तो रक्त का थक्का नहीं बनते। जब हम कट जाते हैं तो रक्त बहता रहता और हमारे शरीर का पूरा रक्त निकल जाता है। अगला पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जब, जब प्लाज्मा से, जब प्लाज्मा से फाइब्रिनोजेन, फाइब्रिनोजेन प्रोटीन अलग, अलग हो जाती है, अलग हो जाती है तो, तो शेष प्लाज्मा को, तो शेष जो प्लाज्मा बचती है उसे दोस्तों सेरम कहते हैं। अगर हम इसको अलग कर देते हैं प्लाज्मा से तो जो शेष प्लाज्मा बचती है उसे हम सेरम कहेंगे। क्या बोलेंगे उसे? हम सेरम कहते हैं। तो आपको रक्त की ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें अपने दोस्तों के पास, लाइक करें और कमेंट में आपके विचार बताएं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मैं आप लोगों से विदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।